वेदान्त एक बाद अब टाटा एर्बस भी महरास्टर से गुजराच चला गया है पहले टाटा एर्बस नाकपुर के मिहान से शुरू होने वाला था मगर अब जानकारी ऐसे सामने आ रही है के प्रोजेक्ट गुजराच चला गया है ये खबर जैसे आती है विरोधी पक्ष की ओर से विरोध किया जा रहा है शनिवार को कॉंगरस पक्ष की ओर से अंदुलन कर महराश्टर सरकार का विरोध किया गया कॉंग्रस का कहना है कि महाराश्चत सरकार पंदर प्रधान नरेंदर मोदी के लिए काम कर रहा है। मैं दन्वीर एमद माजी नगर से वाथ। नागपूर में दो मील हुआ करती थी एंप्रेश मिल और मॉडल मेल। नागपूर वो लोग की शुरुवात जो सुबा की जो लोग जागते थे साड़े पाच बजे जब मील का मोगा बसता था उस टाम लोगो का दिंचरिया सुरू होती दोनों मीले आज बंद है और जो बूटी बोरी में में इस्या की सबसे बड़ी एमाई डीसी जो बनाई थी उसके उसके इसमें कोई नए प्राष निय आ रहे है उसके बाद में मिहान में कोई नए प्राकल निया रहे हुल्टा जो नाम महारास् साथ के और विडर्फ क में शिप्ट कर दिये जो सरकार है ये मोधी की दलाल है और ये सिर्फ मोधी को खुश करने के लिए और गुजरात के चुनाओं में जीत हासिल करना इनका उद्देश है इसलिए महारास्ट के प्रकल्पी है गुजरात लेके जा रहे इससे जो नापपूर के और विदर्प के महारास के जो बच्चे पढ़े लिखे लोग है उनका उनके रोजगार चीनने का काम और यह पाप महारास की सरकार और खेंद्र की मोधी सरकार कर रहे हैं महारास्टे में जो सरकार आई है, यह सरकार कोई मैंडेट लेके आई नहीं है, यह जबर्दस्ति चाती पे बैठी वे लोग है, और यह लोगों की हिम्मत नहीं है कि महारास्टे के जो प्रखल पर जा रहे हैं उनको रोकने की, उसका विरोध करने हम आई है, पहले जो गया है पहले मेडिसिन पार्क गया, मेडिकल एक्विक्मेंट पार्क गया, वेदानता फॉसकान गया और अभी ताटा एयर बेस गया, ताटा एयर बस यह प्रोग्राम है, और यह सब को तुम अगर मिला के देखते हो तो टोटल दो लाख लोगों का रोजगार यहां से गया, और यह हम यह नहीं बोले कि गुजरात गया, इसलिए हम विरोध नहीं कर रहे है, यह महारस्टा का अलाट हो चुका था, यह महारस्टा के हख की बात थी, और महारस्टा ने पूरा इंकजाम कर दिया था कि आप आके यहां बिजनेस करो, और यह हमारे मूँ से छीन के लेके जा कर रहे हैं, अनवी साब तो बोल दी नहीं सकते कि उनको सत्ता मिल गई है, गड़करी साब को क्या हो गया, गड़करी साब में बोलना चाहिए, संग्या का मुख्या ले यहां, संगीलो क्या कर रहे हैं यहां, हमारा इसलिए विरोध है